सिर्फ तीन कटिंग से आपकी बालकनी में चार चांद लग सकते हैं। दो इंच की एक कटिंग को मैंने इस प्लांटर में बालकनी पर लगाया। दूसरी कटिंग्स को मैं लेकर गई छत पर और वहाँ के प्लांटर में सॉइल के अंदर दो टुकड़े करके लगा दिया इस प्लांटर में, जहाँ बारिश भी थी और तेज़ धूप भी थी। और तीसरी कटिंग को मैंने रख दिया शेड में एक कप के अंदर थोड़ा पानी डालकर, जिसमें मॉर्निंग ग्लोरी की भी कटिंग रखी थी। इसको रखा था रूटिंग्स के लिए। तो इससे ये पता चल जाता है कि पानी में भी आप आसानी से प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो आज दोनों तरीके से मैं सिखाऊंगी। और Wondering jew की इस प्यारी सी कटिंग को मैंने सितंबर में जगह जगह लगाया था। इस एक वेस्ट में भी लगाया था। जब कटिंग थोड़ी बढ़ गई तो मैंने इस टूटे हुए मग में ग्रो किया था। इसके बाद ये प्लांटर शेयर किया था। और मैं हूँ आपकी friend Shabnoor Ali, welcome to my channel. वो दो या तीन इंच की कटिंग्स जो जहाँ भी ग्रो हो जाती थी, थोड़ी सी भी वो छः इंच की या सात इंच की हो गई तो मैंने उसको फिर से कट किया और जगह जगह लगाया। ये है एक खूबसूरत सा हैंगिंग प्लांटर। देखिए, मैंने इसमें दो या तीन कटिंग्स उन प्लांटर से लेकर लगाई जिसमें थोड़ी सी बढ़ गई थी। और आप किस खूबसूरती के साथ ये ट्रेल कर रही है। इस प्लांटर में ये जब वाइन लटक कर आती है ना, तो बहुत खूबसूरत लगती है। और इस वाइन की खूबसूरती को देखकर अभी भी मैं इसकी कटिंग्स को पानी में रखती हूँ, क्योंकि ये पानी पर भी चलती है। यहाँ पर आप देखिए, ये फर्स्ट कटिंग जिसको मैंने छोटे से प्लांटर में लगाया था वेस्ट प्लास्टिक में, और अब किस खूबसूरती के साथ इस बालकनी पर चल रहा है, जहाँ मॉर्निंग की थोड़ी सी सनलाइट आती है, बाकी टाइम नहीं आती। तो जब भी आप कटिंग्स को लगाएं उसको सेमी शेड में ज़रूर रखें। रूटिंग हो जाने के बाद ही सनलाइट में लाएं। आजकल विंटर्स में इसको चाहिए है अच्छी सी धूप, तो मैं अपने हैंगिंग प्लांटर को ऊपर लेकर आई हूँ छत पर और वहाँ पर मैंने इसको हैंग कर दिया है। ये तो छत पर ही लगाई थी टेरेस गार्डन में अपने, तो इस प्लांटर में तो बखूबी बेहतरीन तरीके से ये चल रही है और इसके कलर्स दोनों ही जगह पर बहुत प्यारे से हैं। सिर्फ कुछ लीव्स हैं जो काफ़ी पुरानी हो चुकी हैं, तो उसका कलर चला गया है, वो थोड़े दिन बाद झड़ जाएंगी। फर्टिलाइज़र इसको बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए रहता है, मिट्टी लेकिन वेल ड्रेन चाहिए, क्योंकि इसको रखना है आपको बालकनी पर भी और टेरेस पर भी। छोटा सा प्लांटर है तो पानी भी देख कर ही दीजिए, बड़े प्लांटर में लगाइए तो भी पानी देख कर दीजिए। जितनी मिट्टी को ज़रूरत हो, यानी एक दो इंच चेक कीजिए, सूख जाए तभी दीजिए।
और ग्रो करते टाइम आपको देखना है नॉड एरिया, जहाँ रूटिंग हो रही हो बस उसी की कटिंग आपको लगानी है प्लांटर में। मिट्टी में मिट्टी में सैंड ज़रूर मिलाना है क्योंकि वेल ड्रेन soil तैयार करना है। और बस इस तरह से होल बना लीजिए और उसमें आप स्टेम को ये नॉड एरिया देखते हुए लगा दीजिए और जो नीचे की लीव्स हैं उसको रिमूव कर दीजिए क्योंकि फंगस तो मिट्टी पर पड़ी लीव से ही आ जाती है। जब तक अच्छी सी सनलाइट आ रही है तब तक आप इसको धूप में रखिए और पानी देते रहिए, लेकिन जैसे ही फॉग होने लगे, ज़्यादा कोल्ड होने लगेगा, तब आप इसको बालकनी पर दोबारा लेकर जाइएगा और कवर करके रखिए या फिर सेमी शेड में रख दीजिए जहाँ थोड़ी सी धूप तो आए लेकिन ठंडक बिल्कुल ना लगे। और एक बात बताती हूँ, पानी में रूटिंग के बाद जिस कलम को मैंने लगा दिया था वो तो अच्छे से चल रही है, लेकिन जिस कटिंग को मैंने बारिश में बिल्कुल छोड़ दिया था वो नहीं चली, बारिश के पानी से ख़राब हो गई थी, तेज़ धूप से भी ख़राब हो गई थी। अभी तक मैंने इस पर कोई पेस्ट नहीं देखे हैं। बहुत खूबसूरत सी वाइन है, कलर भी खूब अच्छे से पर्पल और सिल्वर कलर। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।